आप लोग जिस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, अगर आप लोगों ने उनके पुराने क्वेश्चंस पेपर और उसका सिलेबस यानी कि पाठ्यक्रम उठा के देखा होगा, उसे पढ़ा होगा, उसका मूल्यांकन किया होगा, तो आप सभी जानते हैं कि आपकी परीक्षाओं में करंट अफेयर्स काफ़ी महत्वपूर्ण स्थान रखता है। और जो वर्तमान में ये घटनाएँ घटती रहती हैं ना, इनसे क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। और इसके लिए कहते हैं आप लोगों से कि आप लोग हिंदी मीडियम से हैं और किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो कम से कम एक न्यूज़पेपर पढ़ तो पढ़ते रहना चाहिए आप लोगों को। उसमें आप लोग दैनिक जागरण हो सकता है, जनसत्ता हो सकता है, दैनिक भास्कर हो सकता है, हिंदुस्तान हो सकता है। तो इससे क्या रहेगा कि वर्तमान की घटनाओं को आप लोग कवर करते रहते हैं। तो नवंबर महीने में, नवंबर 2022 की बात कर रहा हूँ, इस महीने में जो घटनाएँ घटी हैं उनसे आपकी परीक्षाओं के लिए किस तरह के क्वेश्चंस बन सकते हैं, उन्हें हम लोग एक एक करके देख लेते हैं और बड़े ही विस्तार से देखेंगे। और इसमें आपका उसका बैकग्राउंड भी हम लोग देख लेंगे, कोई घटना अगर चर्चा में बनी हुई तो स्टैटिक जीके भी आप लोग कह देते हैं। और इस तरह के क्वेश्चंस आप देखते हैं, सिविल सर्विस हो या स्टेट PCS हो या वन डे एग्जाम हो, फिर चाहे वो सेंट्रल लेवल के हो या स्टेट लेवल के हो, सभी में क्वेश्चंस आते रहते हैं। चलिए नवंबर महीने की पहला हमारा क्वेश्चन है इसके सामने, आपके सामने स्क्रीन पर, और अगर आपको इसका आंसर मालूम हुआ करे तो आप लोग बता सकते हैं। हुई घोषणा के अनुसार किस राज्य में भारत का पहला एकीकृत एक्वा पार्क बनेगा? हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, अरुणाचल प्रदेश या हरियाणा? बताइए। तो आपको बता दूं कि अरुणाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री ने प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना के तहत राज्य में पहला एकीकृत एक्वा पार्क स्थापित करने की घोषणा की है। और यह पार्क अरुणाचल प्रदेश के निचले सुबनसिरी जिले के तारिन में स्थापित किया जाएगा। और पहले पीएम मोदी ने नीली क्रांति लाने के लिए प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना के तहत प्रत्येक राज्य और केंद्र शासित प्रदेश के लिए एक एकीकृत एक्वा पार्क स्थापित करने की घोषणा की थी। तो इसमें आपका क्या होगा? अरुणाचल प्रदेश होगा। क्या होगा? अरुणाचल प्रदेश होगा। अगर देखिए मत्स्य संपदा योजना की बात करें तो आप देखेंगे इस योजना को, इस योजना में आप देखेंगे कि, कि अनुसूचित जाति की महिलाओं को मछली पालन का कारोबार शुरू करने के लिए 60% सब्सिडी दी जाती है, जबकि सामान्य वर्ग की महिलाओं को 40% सब्सिडी दी जाती है।
और ये आप देखेंगे, ये आपकी, इसका उद्देश्य क्या है इस योजना का? ग्रामीण संसाधनों का उपयोग करके ग्रामीण विकास और ग्रामीण अर्थव्यवस्था को तेजी से बढ़ाना आपका प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना का उद्देश्य है। ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा इसके बारे में। और अरुणाचल प्रदेश को अगर आप लोग देखना चाहें ना, तो चलिए एक बार अरुणाचल प्रदेश को आप लोग देख लीजिएगा। और जब भी कोई राज्य किसी कारण से चर्चा में रहता है तो उसके बारे में एक सामान्य जानकारी जरूर देख लिया करिएगा। ये अरुणाचल प्रदेश है, इसकी राजधानी आप देखेंगे तो ईटानगर है। इसकी सीमा चाइना से लगती है, भूटान से लगती है और म्यांमार से लगती है, तीन देशों से लगती है। राज्यों में देखें तो असम से लगती है और नागालैंड से लगती है। और यहाँ आप देखेंगे कि इसे केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया था 21 जनवरी 1972 में और आगे चलकर 20 फरवरी 1987 में इसे राज्य का दर्जा दे दिया गया था। और वर्तमान में यहाँ 25 जिले देखने को मिलेंगे, 60 विधानसभा सीटें हैं, राज्यसभा में एक सीट है, लोकसभा में दो सीटें देखने को मिलेंगी। और यहाँ के वर्तमान में राज्यपाल बी डी मिश्रा हैं और मुख्यमंत्री पेमा खांडू हैं। और तिरासी हज़ार सात सौ तैंतालीस वर्ग किलोमीटर में आपका अरुणाचल प्रदेश फैला हुआ है। और चाइना आप देखते हैं कि अवैध यहाँ निर्माण भी करता रहता है, इसलिए भी काफ़ी चर्चा में रहता है। तो इसमें अरुणाचल प्रदेश आप लोगों ने लगा दिया होगा, क्या लगा होगा? अरुणाचल प्रदेश। अगला क्वेश्चन है, कौन आईसीएआर गन्ना प्रजनन संस्थान की प्रथम महिला निदेशक बनी है? बताइए। इसमें पहला ऑप्शन कह रहा है डॉक्टर एस चौहान, दूसरा है B option doctor G Hemprabha, और सी कह रहा है डॉक्टर के ललिता, और डी कह रहा है डॉक्टर पी नगमा। तो भारतीय कृषि अनुसंधान की बात हो रही है और आप देखेंगे कि इसकी कौन बनी है? डॉक्टर जी हेमप्रभा। इसमें आप देखेंगे डॉक्टर जी हेमप्रभा, तो इसमें आप लोग बी ऑप्शन बिल्कुल ठहरेगा। बी ऑप्शन क्या लगाओगे? बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। और देखिए एक बात बताऊं, Indian Council of Agriculture Research की बात करें, आईसीएआर की बात करें तो 16 जुलाई 1929 में इसकी स्थापना हुई थी और मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर के अंडर में ये आता है, तो बी ऑप्शन इसमें ठीक रहेगा। 1 नवंबर 2022 को भारत के कितने राज्यों व केंद्र शासित प्रदेशों की स्थापना दिवस मनाया गया है? यानी कि कहने का मतलब ये है कि 1 नवंबर को किन राज्यों का, केंद्र शासित प्रदेशों का स्थापना दिवस मनाया जाता है, जिसमें आप देखते हैं एमपी का आप लोग देखते हैं 1 नवंबर 1956 में इसकी स्थापना हुई थी एमपी की, और आप देखते हैं 1 नवंबर सन 2000 में एमपी से अलग होकर छत्तीसगढ़ राज्य बना था, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा।
तो पांच राज्य दो केंद्र शासित प्रदेश, सात राज्य दो केंद्र शासित प्रदेश, सात राज्य एक केंद्र शासित प्रदेश, या फिर आप देखेंगे आठ राज्य एक केंद्र शासित प्रदेश। बताइए इनमें क्या लगाओगे आप लोग? तो आपको बता दूं कि इसमें क्या होगा आपका, सात राज्य दो केंद्र शासित प्रदेश, यानी कि बी ऑप्शन बिल्कुल ठीक रहेगा। अब आप लोग कहेंगे कि कौन कौन सा राज्य है जिसकी स्थापना दिवस एक नवंबर को मनाया जाता है। तो इसमें सबसे पहले आप लोग देखिए कि आपका यहाँ चलते हैं आंध्र प्रदेश देख लीजिए, आंध्र प्रदेश की राजधानी अमरावती देखने को मिलेगी। फिर आप देखिए छत्तीसगढ़ आ जाइए, छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर है। फिर आप देखिए यही छत्तीसगढ़ के बाद मध्य प्रदेश आ जाइए आप लोग और हरियाणा चले जाइए। हरियाणा के बाद आप देखेंगे कि आपका पंजाब भी है यहीं। फिर आप देखेंगे कर्नाटक है और केरल है आपका, ठीक है। तो ये आप लोग याद रखिएगा, आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़, हरियाणा, कर्नाटक, केरल, मध्य प्रदेश और पंजाब। और केंद्र शासित प्रदेशों में देखें तो लक्षद्वीप हो गया और पुडुचेरी हो गया। ये पुडुचेरी आप देख रहे हैं और लक्षद्वीप यहाँ आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो इन दोनों की बात हो रही है, एक नवंबर को इनका स्थापना दिवस मनाया जाता है, ठीक है। आप जिस राज्य से संबंध रखते हैं उसका स्थापना दिवस कब मनाया जाता है ये आप लोग नीचे जरूर बताइएगा। अगला क्वेश्चन हमारे सामने, कौन व्यक्ति हाल ही में एनर्जी एफिशिएंसी सर्विसेज लिमिटेड के नए सीईओ बने हैं? क्या बने हैं? नए सीईओ बने हैं, बताइए। फिक्की के ए ऑप्शन कह रहा राजीव शर्मा, बी दिनेश पांडे, सी गोविंद गो फोगाट और डी विशाल कपूर। बताइए। ई ई एस एल के नए सीईओ बने हैं, तो इसमें शुभ्र क्या होगा? इसमें होंगे विशाल कपूर होंगे। क्या होंगे? विशाल कपूर। आप लोग डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा, एनर्जी एफिशिएंसी सर्विस लिमिटेड के। और इसकी अगर हम लोग बात करें तो 2009 में इसकी स्थापना हुई थी, नई दिल्ली में हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। चलिए आगे चलते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन हमारे सामने, कौन व्यक्ति हाल ही में भारतीय वाणिज्य एवं उद्योग महासंघ के नए अध्यक्ष बने हैं? अब बात आती है फिक्की की, बताइए। इसमें राजकुमार शर्मा, गोविंद खुराना, आलोक पांडे, सुब्रकांत पांडा। अगर फिक्की की बात करें तो आप देखेंगे 1927 में इसकी स्थापना हुई थी, federation of Indian chambers of commerce and industry की, और नई दिल्ली में हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। और इसमें अगर आप देखें कि कौन है इसके इसमें आप देखेंगे सुब्रकांत पांडा होंगे। डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन है, प्रति वर्ष पूरे भारत में सात नवंबर को किस बीमारी के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है? कैंसर, मधुमेह, पीलिया, टीबी। बताइए किसके लिए मनाया जाता है? मालूम है आपको? अगर मालूम नहीं है तो जरूर आप लोग मालूम करिए और बताना चाहिए आपको। तो इसमें आपको बता दूं कि कैंसर के लिए, किसके लिए? कैंसर के लिए। क्या इसके लिए? कैंसर के लिए। सात नवंबर को पूरे भारत में राष्ट्रीय कैंसर दिवस मनाया जाता है। और आपको बता दूं कि इस दिवस को सात नवंबर को इसलिए मनाया जाता है कि लोगों को एक तरह से जागरूक किया जा सके कैंसर के प्रति। और आप देखते हैं पहले ऐसा माना जाता था किसी को कैंसर हो गया तो उसकी अंतिम मतलब यात्रा सफर, लेकिन अब आप देखते हैं कि सबका इलाज हो गया है। और चिकित्सा विज्ञान के अनुसार कैंसर अब लाइलाज नहीं है, या कैंसर पीड़ित समय से जांच कराकर उपचार लें तो उनकी जान बच सकती है। और कैंसर से बचने के लिए धूम्रपान से दूरी बनाए रखिएगा, क्योंकि आप देखते हैं कि सबसे ज़्यादा उसी से होता है कैंसर। ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। आप देखते हैं चेतावनी रहती है फिर भी लोग नहीं मानते हैं, क्या करते हैं? नहीं मानते हैं। तो ये भी आप लोगों को आंसर मालूम होना चाहिए। इसमें कई तरह के आप देखते हैं और लाखों लोगों की डेथ होती है। और 2014 में स्वास्थ्य कल्याण मंत्रालय ने सितंबर में नेशनल कैंसर अवेयरनेस डे मनाने की शुरुआत हुई थी और समय रहते इस बीमारी को एक तरह से बचाने के लिए। और आपको मालूम होना चाहिए कि यह दिन नोबेल प्राइज पुरस्कार विजेता वैज्ञानिक मैडम क्यूरी के जन्मदिन पर मनाया जाता है। उनका बड़ा योगदान रहा है इसमें सात नवंबर को। डायरेक्ट ही क्वेश्चंस पूछ लेगा कि कब मनाया जाता है, तो इसे आप लोग याद रख सकते हैं। और थीम रखी गई है उद्धरण और पोस्टरों पर एक नज़र डालते हैं, तो इसमें आप लोग बी ऑप्शन लगा देंगे। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, कौन व्यक्ति हाल ही में आगामी तीन वर्षों के लिए राष्ट्रीय स्मारक प्राधिकरण के नए अध्यक्ष बने हैं? बताइए कौन बने हैं? रमन नागा, सोहन सिंह, किशोर बसा, प्रीत वर्मा। बताइए।
तो इसमें आप देखेंगे कि कौन बने हैं, किशोर बासा। बी सी ऑप्शन बिल्कुल ठीक रहेगा आपका, सी ऑप्शन कैसा रहेगा, ठीक रहेगा। किस पुरुष खिलाड़ी को अक्टूबर 2022 के लिए ICC player of the month award मिला है? ए ऑप्शन क्या कह रहा है? ए ऑप्शन कह रहा है डेविड मिलर दक्षिण अफ्रीका के हैं, बी कह रहा है विराट कोहली भारत के हैं, राशिद खान अफगानिस्तान के, सूर्य कुमार यादव भारत के हैं। और आईसीसी का मतलब होता है इंडियन क्या है, इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल। इसकी स्थापना आप देखेंगे 15 जून 1909 में हुई थी, ठीक है। तो इसमें आप देखेंगे विराट कोहली भारत के हैं, भारत के बल्लेबाज है ना विराट कोहली, उन्हीं को मिला है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, किस महिला खिलाड़ी को अक्टूबर 2022 के लिए ICC player of the month सम्मान मिला है? निदा डार पाकिस्तान की, शेफाली वर्मा भारत की हैं और हर्षिता हर्षिता समविक्रमा श्रीलंका की, रोमाना अहमद बांग्लादेश की। तो इन निदा डार को मिला है, पाकिस्तान की है ये खिलाड़ी। और पाकिस्तान आप देखें हमारा पड़ोसी है। अब आपका लद्दाख हो, जम्मू कश्मीर हो, आप देखेंगे पंजाब हो और आपका राजस्थान और गुजरात, पांच राज्यों की सीमा लगती है हमारी पाकिस्तान से। पहले बांग्लादेश भी पाकिस्तान का हिस्सा हुआ करता था, उन्नीस सौ सैंतालीस तक हमारा हिस्सा था पाकिस्तान, उन्नीस सौ सैंतालीस में ये अलग हो गया था। और उन्नीस सौ इकहत्तर का जो युद्ध हुआ था भारत पाकिस्तान के बीच, उसी में आज़ादी मिली थी किसे, बांग्लादेश को, ठीक है। तो ए ऑप्शन होगा इसमें। प्रतिवर्ष पूरे भारत में गुरु नानक जयंती किस दिन मनाई जाती है? गुरु नानक जयंती की बात हो रही है। कार्तिक मास की पूर्णिमा को, कार्तिक मास की अमावस्या को, कार्तिक मास की त्रयोदशी को, कार्तिक मास की चतुर्थी को कब मनाई जाती है? तो इसमें आप देखेंगे कि आपकी कार्तिक मास की पूर्णिमा को मनाई जाती है। ए ऑप्शन बिल्कुल ठीक रहेगा। और अगर हम लोग गुरु नानक साहब की बात करें तो आप देखें जिसे जिन्हें बाबा नानक, पिता नानक भी कहा जाता है, सिख धर्म के संस्थापक थे और दस सिख गुरुओं में से एक थे पहले। उनका जन्म दुनिया भर में गुरु नानक गुरु पूरब के रूप में मनाया जाता है। और 15 अप्रैल चौदह सौ उनहत्तर में इनका राय भोई के तलवंडी दिल्ली सल्तनत में हुआ था। और 22 सितंबर पंद्रह सौ उनतालीस में करतारपुर मुगल साम्राज्य में इनकी डेथ हो गई थी, ठीक है। तो ए ऑप्शन इसमें बिल्कुल ठीक है। 9 नवंबर 2022 को भारत के किस राज्य ने अपना स्थापना दिवस मनाया है?
राजस्थान, गुजरात, उत्तराखंड, उड़ीसा। तो आपको मालूम होगा कि किसने? उत्तराखंड ने। और उत्तराखंड की अगर हम लोग बात करते हैं ना, तो उत्तर प्रदेश से अलग करके बनाया गया था उत्तराखंड। कहाँ है ये? आप देखिए उत्तर प्रदेश है, उत्तराखंड उत्तर प्रदेश से अलग करके बनाया गया था। और आप देखेंगे कि इसकी राजधानी देहरादून है। और आप लोगों को मालूम होना चाहिए इसके बारे में कि इसकी सीमा किस किस से लगती है। इसकी सीमा आप देखिए कि उत्तर प्रदेश से लगती है और हिमाचल प्रदेश से लगती है। और अंतर्राष्ट्रीय सीमा चाइना नेपाल से लगती है। और विधानसभा में यहाँ देखें सत्तर सीटें हैं, राज्यसभा में आपकी कितनी? पाँच, राज्यसभा में तीन सीटें हैं, लोकसभा में पाँच सीटें हैं। तिरपन हज़ार चार सौ तिरासी वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। और यहाँ के राज्यपाल गुरमीत सिंह हैं और मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी हैं, बीजेपी की सरकार है यहाँ। और ये बनाया गया था नौ नवंबर सन दो हज़ार में राज्य, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। इसमें सी ऑप्शन होगा आपका। कौन व्यक्ति हाल ही में भारत के विधि आयोग के नए अध्यक्ष बने हैं? विधि आयोग के जगदीश ठाकुर, ऋतुराज अवस्थी, अलकेश चौधरी, महेंद्र जगजीवन। बताइए। तो आपको बता दूं इसमें ऋतुराज अवस्थी बने हैं, ऋतुराज अवस्थी बने हैं। लॉ कमीशन ऑफ इंडिया की बात हो रही है। और पहली बार इस ये आया था अठारह सौ चौंतीस में, ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और ये आपको मालूम होना चाहिए कि ना तो एक संवैधानिक निकाय है और ना ही वैधानिक निकाय है। भारत सरकार के आदेश से गठित एक कार्यकारी निकाय है। इसका प्रमुख कार्य कानूनों सुधार हेतु कार्य करना है, ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। ये आप देखेंगे इसमें क्या लगाओगे, ऋतुराज अवस्थी की बात हो रही है, बी ऑप्शन ठीक रहेगा। किस क्रिकेट टीम ने हाल ही में दो हज़ार बाईस की सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी का खिताब जीता है? तमिलनाडु, मुंबई, गुजरात या आप देखेंगे बड़ौदा। तो आप देखेंगे कि दो हज़ार बाईस की सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी टूर्नामेंट के फाइनल मुकाबले में मुंबई की टीम ने हिमाचल प्रदेश को हराकर ये खिताब जीता है, ठीक है, तो ये आप लोग याद रखिएगा। और मुंबई की टीम ने अब तक इकतालीस बार रणजी ट्रॉफी खिताब जीता है, जबकि चार बार विजय हजारे ट्रॉफी जीती है, लेकिन पहली बार सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी खिताब जीतकर अपना खाता खोला है। तो इसमें मुंबई आप लोग देखेंगे, ठीक है, बी ऑप्शन ठीक रहेगा। इसमें क्या रहेगा? ठीक रहेगा बी।
चलिए अगला क्वेश्चन है, प्रतिवर्ष 12 नवंबर को किस रोग के बारे में जागरूक, जागरूकता फैलाने के लिए एक अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर, भारत पर नहीं, अंतर्राष्ट्रीय। पीलिया और कैंसर, मधुमेह, निमोनिया। बताइए। तो आप देखेंगे कि 12 नवंबर को दुनिया भर में विश्व निमोनिया दिवस मनाया जाता है। और आपको बता दूं, दुनिया भर में लोगों को निमोनिया के बारे में जागरूकता करने के लिए ये दिवस मनाया जाता है। और इस वर्ष वर्ल्ड निमोनिया डे की थीम रखी गई है निमोनिया इफेक्ट्स एवरीवन, यानी निमोनिया सभी को प्रभावित करता है। ठीक है, तो इसमें आप लोग डी ऑप्शन लगाएंगे। क्या लगाओगे? डी ऑप्शन लगाओगे। अगला क्वेश्चन है, प्रतिवर्ष पूरे भारत में किस तारीख को राष्ट्रीय शिक्षा दिवस मनाया जाता है? राष्ट्रीय शिक्षा दिवस की बात हो रही है। 10 नवंबर, 11 नवंबर, 12 नवंबर, 14 नवंबर। तो आप देखेंगे कि 11 नवंबर को पूरे भारत में राष्ट्रीय शिक्षा दिवस मनाते हैं और यह दिवस प्रतिवर्ष भारत के पहले शिक्षा मंत्री मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की जयंती के उपलक्ष्य में मनाते हैं। और पहले हमारे शिक्षा मंत्री थे, कौन थे? शिक्षा मंत्री थे। और यह भी याद रखिए कि मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने 11 सितंबर 2008 को इस दिन को राष्ट्रीय पर्व के रूप में घोषित किया था। तो 11 नवंबर। अब आप बात करेंगे मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की, तो एजुकन, एजुकेशन मिनिस्टर थे पहले। 11 नवंबर उन-, 1888 में इनका जन्म हुआ था और बारह, 22 फरवरी उन्नीस सौ अंठावन को इनकी डेथ हो गई थी। इन्हें भारत रत्न भी दिया गया था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से जुड़े रहे हैं। और कांग्रेस की बात करते हैं तो एक पुराना राजनीतिक दल है। 28 दिसंबर 1885 में इसकी स्थापना होती है। और आप देखिए कि इसकी स्थापना पहले देश की आज़ादी के लिए एक संगठन के रूप में हुई थी, लेकिन 1947 के बाद यही राजनीतिक दल बन गया। कांग्रेस के संस्थापक कौन थे? ए ओ ह्यूम थे। और इसके स-, पहले अध्यक्ष व्योमेश चंद्र बनर्जी थे, डब्ल्यू सी बनर्जी थे। अगला क्वेश्चन है, किन दो लेखकों को इकतीसवां बत्तीसवां बिहारी पुरस्कार दिया गया है? कौन सा बिहारी पुरस्कार दिया गया है बताइए। इसमें आप देखें राजू शर्मा, पुष्करनाथ, और आप देखेंगे दूसरा क्या है, मधु कांकरिया और महेश वर्मा, मधु कांकरिया और माधव हाड़ा, और लंकेश माथुर, रमन त्रिपाठी। कौन होगा इसमें? तो आप लोगों को बता दूं कि इसमें आप लोग लगाएंगे, क्या लगाओगे? मधु कांकरिया और माधव हाड़ा, हाड़ा, यानी कि सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। अजीब नाम है, क्या है? अजीब नाम है।
ये इकतीसवां बत्तीसवां पुरस्कार दिया गया है इन्हें। और यह पुरस्कार मधु को उनके उपन्यास हम यहाँ थे और डॉक्टर माधव को उनकी आलोचना कृति पंचरंग चोला पहर सखीरी के लिए दिया गया है। ठीक है, बिहारी पुरस्कार। तो इन दोनों को नामों को याद रखिएगा, इन तरह के पुरस्कारों से भी आपके क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। और बिहारी पुरस्कार उन्नीस सौ इक्यानवे में फाउंडेशन द्वारा स्थापित तीन साहित्यिक पुरस्कारों में से एक है। ठीक है, तो उन्नीस सौ इक्यानवे से शुरू हुआ है, ये आप लोग कहिएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। किस क्रिकेट टीम ने ICC man man T twenty world cup 2022 के खिताब जीता है? और बड़ा मुकाबला आप लोगों ने देखा होगा, पाकिस्तान, भारत, श्रीलंका, इंग्लैंड, बताइए। तो आप सभी को मालूम है कि किसने जीता। ये आप जीता इंग्लैंड की टीम ने पाकिस्तान को हराकर दूसरी बार आईसीसी का खिताब जीता है। और इससे पहले 2010 में इंग्लैंड पहली बार चैंपियन बनी थी। और ध्यान रहे, इस टूर्नामेंट का पहला संस्करण 2007 में दक्षिण अफ्रीका में खेला गया था, जिसका खिताब भारतीय क्रिकेट टीम ने जीता था। तो पाकिस्तान को हराया है इंग्लैंड ने। डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। किस व्यक्ति के जन्मदिन पर 14 नवंबर को पूरे भारत में चिल्ड्रन डे मनाया जाता है? बताइए। जवाहरलाल नेहरू, चंद्रशेखर आजाद, सुभाष चंद्र बोस, बाल गंगाधर तिलक। तो आपको बता दूं कि बाल दिवस, चिल्ड्रन डे किसके? भारतीय पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू की जयंती का प्रतीक है और बच्चों द्वारा प्यार से चाचा नेहरू कहे जाने कहे जाते थे इन्हें। और सर्वांगीण शिक्षा की वकालत जिस उन्हें की, उन्हीं के एक तरह से आप देखिए जन्मदिन पर मनाया जाता है। जवाहरलाल नेहरू, पंडित जवाहरलाल नेहरू देश के पहले प्रधानमंत्री की बात हो रही है। सबसे लंबे समय तक इनका कार्यकाल रहा। पंडित जवाहरलाल नेहरू का जन्म 14 नवंबर अठारह सौ नवासी को हुआ था प्रयागराज में, और 27 मई उन्नीस सौ चौंसठ को इनकी दिल्ली में डेथ हो गई थी, मौत हो गई थी। ठीक है, तो ये भी आप लोग, इंदिरा गांधी आपने देखा उन्हीं की पुत्री थी। तो इसमें ए ऑप्शन आपका बिल्कुल ठीक रहेगा। प्रतिवर्ष दुनिया भर में विश्व मधुमेह दिवस कब मनाया जाता है? इसमें पहला ऑप्शन कह रहा है कि 10 नवंबर, दूसरा 12 नवंबर, 17 नवंबर और 14 नवंबर। तो आप देखेंगे कि कब मनाया जाता है? 14 नवंबर को। 14 नवंबर को विश्व मधुमेह दिवस मनाया जाता है और इसे मनाने का उद्देश्य यही कि मधुमेह बीमारी को लेकर लोगों के बीच जागरूकता बढ़े। और विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार हर साल डायबिटीज के कारण करीब 40 लाख मरीजों की मौत होती है। डब्ल्यू एच ओ की बात करें तो विश्व स्वास्थ्य संगठन की बात हो रही है, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की बात हो रही है। 7 अप्रैल 1948 में इसकी स्थापना हुई थी। जेनेवा स्विट्जरलैंड में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा और 7 अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। ठीक है, इन, इन संगठनों से भी क्वेश्चंस पूछे जाते रहते हैं।
तो ये भी याद रखिएगा। इसमें क्या होगा? सी ऑप्शन आपका बिल्कुल ठीक रहेगा। और इस बार की थीम विषय सब्जेक्ट रखा गया है मधुमेह देखभाल तक पहुंच के अंतर्गत कल की रक्षा के लिए शिक्षा तय की गई है। और डब्ल्यू एच ओ द्वारा उन्नीस सौ इक्यानवे में की गई थी इसकी शुरुआत, तो ये भी याद रखिएगा। इसमें मधुमेह के प्रकार की बात करें तो टाइप एक और टाइप दो आप लोग देखते हैं। और इसमें ऐसी टाइप एक में आप एक ऐसी अवस्था जिसमें अग्नाशय बहुत कम या इंसुलिन पैदा ही नहीं करता है। टाइप दो में आप देखेंगे एक ऐसी अवस्था जो शरीर द्वारा रक्त शुगर को संसाधित करने के तरीके को प्रभावित करती है। तो इसमें आप लोग सी ऑप्शन लगा देना। अगला क्वेश्चन है, नताशा प्रेक मूसर किस यूरोपीय देश की पहली महिला राष्ट्रपति बनी है? Hungary, Belgium, Denmark, Slovenia. Slovenia. तो ये आप देखेंगे कि कहाँ कैपिटल इसकी या आधिकारिक तौर पर स्लोवेनिया गणराज्य मध्य यूरोप में आपको देखने को मिलेगा। और ल्यूब्लियाना इसकी राजधानी है। तो इसमें आप स्लोवानिया देखेंगे, बी ऑप्शन क्या डी ऑप्शन ठीक रहेगा इसमें। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, किस पे, किसे प्रसार भारती के नए सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया है? प्रसार भारती की बात हो रही है। ए ऑप्शन कह रहा है राजेश मित्तल, दूसरा कह रहा है नरेश अग्रवाल, तीसरा गौरव चौधरी, प्रियांशु चौधरी। तो इसमें आप देखेंगे गौरव द्विवेदी होंगे। कौन होंगे? गौरव द्विवेदी। और प्रसार भारती की स्थापना हुई थी तेईस नवंबर उन्नीस सौ संतानवे में, नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर आपको देखने को मिलेगा। तो इसमें आपका सी ऑप्शन ठीक है। दो हज़ार बाईस के लिए राष्ट्रीय खेल खेल पुरस्कारों में कितने खिलाड़ियों को अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? राष्ट्रीय खेल पुरस्कारों की बात हो रही है, ठीक है। तो इसमें आप देखेंगे कितने, बताइए इसमें कितने को दिया गया है? पच्चीस को दिया गया है। देखिए राष्ट्रीय खेल पुरस्कार की बात होती है तो इसमें एक पुरस्कार नहीं है, इसमें मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार, जिसे पहले राजीव गांधी खेल रत्न के नाम से जानते थे, ये उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में शुरू हुआ था। और ये किसी खिलाड़ी द्वारा खेले खेल के क्षेत्र में शानदार सबसे उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए दिए जाने वाला सर्वोच्च पुरस्कार है। एक अर्जुन पुरस्कार है, उन्नीस सौ इकसठ में ये शुरू हुआ था, ये भी खेल के क्षेत्र में दिया जाता है। द्रोणाचार्य पुरस्कार उन्नीस सौ पचासी में भारत सरकार द्वारा खेलों में उत्कृष्ट प्रदर्शन प्रशिक्षण को मान्यता देने के लिए दिया जाता है। ध्यानचंद पुरस्कार, इसकी स्थापना दो हज़ार दो में हुई थी और ये उन खिलाड़ियों को सम्मानित करने के लिए दिया जाता है जिन्होंने अपने प्रदर्शन से खेल को योगदान दिया है। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी उन्नीस सौ छप्पन सत्तावन में हुई थी। यह विश्वविद्यालय स्तर के खेल प्रदर्शन के लिए दी जाती है। राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार 2009 में हुआ था। यह कॉरपोरेट संस्थाओं, खेल निजी बोर्डों, राज्य और राज, राष्ट्रीय स्तर पर खेल निकायों सहित गैर सरकारी संगठनों को दिया जाता है। ठीक है, तो ये सब पुरस्कारों के बारे में जरूर याद रखा करिएगा। इनसे कई बार क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं। क्या कर लेते हैं, कई बार पूछ लेते हैं और हर साल आप देखते हैं दिए जाते हैं। और अगर हम लोग 2022 के लिए मेजर ध्यानचंद रत्न पुरस्कार की बात करें, खेल रत्न, तो श्री शरद कमल अंचत अंचत को दिया गया है, अंचता को, टेबल टेनिस से जुड़े हुए हैं। और अर्जुन पुरस्कार की बात करें तो ये आप देखें कितने 25 लोगों को दिया गया है। अगर 25 को बताएं तो खिलाड़ी का पहला खिलाड़ी इसमें सीमा पूनिया है, ये एथलेटिक्स हैं, एल्थोस पॉल ये एथलेटिक्स एथलेटिक्स हैं, और अविनाश मुकुंद सबले ये एथलेटिक्स से जुड़े हुए हैं। श्री लक्ष्य सेन बैडमिंटन से, प्रणव एच एच एस बैडमिंटन से, श्री अमित बॉक्सिंग से, निखत जरीन बॉक्सिंग से, भक्ति प्रदीप कुलकर्णी शतरंज से, आर प्रज्ञानंद ये शतरंज से, द्वीप ग्रेस एक्का ये हॉकी से, सुशीला देवी जूडो से, साक्षी कुमारी कबड्डी से, नयन मोनी सैकिया लॉन बॉल से, सागर कैलाश ओवलकर ये मलखम्ब से, एला बेनिल वलारीवान ये निशानेबाजी से, ओम प्रकाश मिथरवाल निशानेबाजी से, श्रीजा अकुला ये टेबल टेनिस से, विकास ठाकुर भारोत्तोलन से, अंशु कुश्ती से, सरिता कुश्ती से, परवीन बुसु से, मानसी गिरीश चंद जोशी पैरा बैडमिंटन से, तरुण ढिल्लो पैरा बैडमिंटन से, स्वप्निल संजय पाटिल पैरा बैडमिंटन से और जर्लिन अनिका जे ये डेप बैडमिंटन से। ठीक है, और आप देखेंगे खेल कूद में गेम्स में उत्कृष्ट कोच के लिए 2022 के द्रोणाचार्य पुरस्कार की बात करें तो नियमित श्रेणी में आप देखेंगे तो नियमित श्रेणी में दिया गया स्त्री जीवत जोत सिंह तेजा को तीरंदाजी खेल के लिए, मोहम्मद अली कमर को बॉक्सिंग के लिए, सुश्री सुमा सिद्धार्थ सिरूर को पैरा निशानेबाजी में, सुजीत मान को कुश्ती में। लाइफ टाइम श्रेणी में ये दिया गया है श्री दिनेश जवाहरलाल को क्रिकेट से, विमल प्रफुल्ल घोष को फुटबॉल के लिए, श्री राज सिंह को कुश्ती के लिए। और खेलकूद और गेम्स में लाइफ टाइम अचीवमेंट के लिए 2012 के ध्यानचंद पुरस्कार ये अश्विनी अकुंजी सी को एथलेटिक्स से जुड़ी हुई है, धर्मवीर सिंह हॉकी से, वीसी सुरेश कबड्डी से और नीर बहादुर गुरुंग पैरा एथलीट से। ठीक है, और राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार 2022 में आप देखेंगे राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार के लिए संस्कृति संस्था ये नवोदित और युवा प्रतिभा की पहचान और प्रशिक्षण Trans Stadia enterprises private limited को कॉरपोरेट सामाजिक उत्तरदायित्व के माध्यम से खेलों को प्रोत्साहन के लिए कलिंग प्रौद्योगिकी औद्योगिक प्रौद्योगिकी संस्थान को विकास के लिए आप देखेंगे Ladakhi ski and snow board association को दिया गया है। ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। 25 को दिया गया अर्जुन पुरस्कार। कब हुआ था ये शुरू, ये आप लोग बताइएगा। बता चुका हूँ फिर भी आप लोगों से पूछ रहा हूँ, इतना तो याद रखना चाहिए। प्रतिवर्ष विश्व दर्शन दिवस कब मनाया जाता है? विश्व दर्शन दिवस की बात हो रही है। नवंबर महीने के तीसरे गुरुवार को, नवंबर महीने के तीसरे सोमवार को, नवंबर महीने के तीसरे रविवार को, नवंबर महीने के तीसरे बुधवार को। बताइए। तो आप देखेंगे इस बार 17 नवंबर को मनाया गया है। दुनिया भर में विश्व दर्शन दिवस मनाया जाता गया है। और ध्यान रहे इस दिवस को प्रति वर्ष नवंबर महीने के तीसरे गुरुवार को मनाते हैं। ये ऑप्शन ठीक है। और इससे पहले यूनेस्को ने 2002 में विश्व दर्शन दिवस मनाने की परंपरा प्रारंभ की थी। यूनेस्को सम्मेलन में वर्ष 2005 में यह निश्चित हुआ था कि प्रत्येक वर्ष विश्व दर्शन दिवस नवंबर महीने के तीसरे गुरुवार को मनाया जाएगा। यहाँ आप देखिए यूनेस्को की बात हो गई तो इसके बारे में आपको बता देता हूँ। इस तरह के जो भी अंतर्राष्ट्रीय संगठन है, राष्ट्रीय संगठन है, उनके बारे में एक सामान्य जानकारी जरूर रखिएगा, क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो यूनेस्को की स्थापना 16 नवंबर 1945 में हुई थी। पेरिस फ्रांस में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। इसका पूरा नाम the United Nations Educational Scientific and Cultural Organization है। ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, क्या कह रहा है अगला क्वेश्चन? ये कह रहा है कि किससे नीति आयोग के पूर्णकालिक सदस्य के रूप में नियुक्त किया गया है? रविंद्र दत्ता, अरविंद बिरमानी, मनोज शर्मा, मधु कुलकर्णी। बताइए। नीति आयोग की बात करें तो योजना आयोग को प्रतिस्थापित कर रखे आया था 2015 में। ठीक है, तो इसमें आप देखेंगे अरविंद विरमानी होंगे। क्या होंगे? अरविंद विरमानी। और अरविंद विरमानी को नीति आयोग का पूर्णकालिक सदस्य नियुक्त किया गया। इससे पहले विरमानी ने वित्त मंत्रालय में मुख्य आर्थिक सलाहकार के रूप में 2007 से 2009 तक काम किया। इसके अलावा उन्होंने फरवरी दो हज़ार, 2013 से अगस्त 2016 तक मौद्रिक नीति पर भारतीय रिजर्व Bank की तकनीकी सलाह समिति के सदस्य के रूप में काम किया है। यहाँ आरबीआई की बात हो गई तो आप लोग कहेंगे आरबीआई की बात में बात बता दीजिए, तो 1 अप्रैल 1935 में इसकी स्थापना हुई थी। मुंबई में हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। और आप देखेंगे कि हमारा केंद्रीय Bank है, बैंकों का Bank भी इसे आप लोग कहते हैं। कौन अंतर्राष्ट्रीय टेबल टेनिस महासंघ के सदस्य चुने जाने वाले प्रथम भारतीय बने हैं? बताइए।
पहला ऑप्शन कह रहा है इसमें सोमजीत घोष, कमलेश मेहता, शरद कमल और हरमीत देसाई। तो ये शरद कमल होंगे इसमें, सी ऑप्शन बिल्कुल ठीक रहेगा। इंटरनेशनल टेबल टेनिस फेडरेशन की बात हो रही है, 1926 में इसकी स्थापना हुई थी, स्विट्जरलैंड में इसका हेडक्वार्टर आपको देखने को मिलेगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, कौन भारतीय सेना की पहली महिला स्काई ड्राइवर बनी है? बताइए। लांस नायक रितु, नायक कमला, नायक मंजू, नायक प्रीति। तो इसमें आप देखेंगे लांस नायक मंजू होंगी, यानी कि आप देखेंगे सी ऑप्शन आपका बिल्कुल ठीक है, इसमें सी ऑप्शन बिल्कुल ठीक है। सीवी आनंद बोस किस भारतीय राज्य के राज्यपाल बने हैं? सीवी आनंद बोस की बात हो रही है। ए हिमाचल प्रदेश, पश्चिम बंगाल, आंध्र प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश। तो आपको बता दूं कि ये पश्चिम बंगाल के बने हैं, क्योंकि जगदीप धनखड़ आपने देखा होगा कि क्या बन गए, उपराष्ट्रपति बन गए, तो यहाँ सीट खाली थी, तो उसी की आप देखेंगे पश्चिम बंगाल के ये बन चुके हैं। और इससे पहले पश्चिम बंगाल के गवर्नर जगदीप धनखड़ थे, आप सभी जानते होंगे। उसके बाद मणिपुर के गवर्नर लॉ गणेशन के पास पश्चिम बंगाल का अतिरिक्त प्रभार दे दिया गया था। और इसके बाद आप देखेंगे पश्चिम बंगाल का राज्यपाल इन्हें बना दिया गया है। अब वेस्ट बंगाल की अगर हम लोग बात करें ना, तो आप देखिए एक बार चलिए स्क्रीन पर, आप लोग map पर चलिए, देखिए ये पश्चिम बंगाल, कोलकाता इसकी राजधानी है। और आप देखेंगे इसकी सीमा उड़ीसा, झारखंड, बिहार, सिक्किम और असम से लगती है, पांच राज्यों से लगती है। अंतर्राष्ट्रीय सीमा नेपाल, भूटान, बांग्लादेश, तीन देशों से लगती है। और यहाँ विधानसभा में आप देखेंगे दो सौ चौरानवे सीटें हैं, लोकसभा में बयालीस सीटें हैं, राज्यसभा में सोलह सीटें हैं। अट्ठासी हज़ार सात सौ बावन वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। ममता बनर्जी मुख्यमंत्री हो गए। तो इन राज्यों को जरूर याद रखिएगा, कितन किन राज्यों से इसकी सीमा लग रही है, कौन किस राज्य की किन देशों से लग रही है, क्योंकि इस तरह के क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में हर साल पूछे जाते हैं। क्या हर साल पूछे जाते हैं। जारी 2023 की क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स में भारत का नंबर कौन सा रहा है बताइए? चौथा, आठवां, दसवां या आप देखेंगे तेरहवां। भारत किस नंबर पर रहा है इसमें? 2023 की बात हो रही है। तिरसठ देशों की सूची में भारत आठवें स्थान पर है। और ठीक है, तो ये आप लोग जरूर याद रखिएगा इसमें।
इनसे क्वेश्चंस इस तरह के जो आप देखें, इस तरह के क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में इस तरह की रैंकिंग हो आप देखेंगे, या फिर चाहे आपके वो सूचकांक हो, रिपोर्ट हो, उनसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। आठवें नंबर पर है। और स्वीडन आप देखेंगे, डेनमार्क को सर्वश्रेष्ठ देश का स्थान दिया गया है, उस चौथे स्थान पर स्वीडन है, चौथे स्थान पर स्वीडन, और तो डेनमार्क टॉप पर है, भारत आठवें नंबर पर, याद रखिएगा। और चीन का नंबर इक्यावनवा है, अमेरिका का नंबर बावनवे पर है। ठीक है, तो ये आप लोग जरूर याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन, ये आप लोगों से क्वेश्चन है मेरा, क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स को जारी कौन करता है? ये आप लोग गूगल का सहारा लेकर आप लोग बताइएगा। कैम्ब्रिज डिक्शनरी ने किस शब्द को वर्ल्ड ऑफ द ईयर दो हज़ार बाईस, दो हज़ार बाईस चुना है? बताइए। सुनक, टर्म, होमर, कीप अप। बताइए। हाल ही में कैम्ब्रिज डिक्शनरी ने 2022 के लिए होमर शब्द को चुना है। ठीक है, और डिक्शनरी ने इस शब्द का खुलासा करते हुए कहा कि यह शब्द वैश्विक शब्द गेम संसरी वार्ड वार्ड वार्डले से प्रेरित है। वैसे आपको बता दूं, मई 2022 में कि पहले सप्ताह के दौरान होमर शब्द को लगभग पचहत्तर हजार बार इंटरनेट पर खोजा गया था। ठीक है, तो इसमें आप देखेंगे होमर होगा। प्रतिवर्ष किस तारीख को विश्व शौचालय दिवस मनाया जाता है? शौचालय, और आपने देखा है नई सरकार आई तब से शौचालय पर ज़्यादा ही जोर दिया गया है। उन्नीस नवंबर, सत्रह नवंबर, चौदह नवंबर, बाईस नवंबर को। तो इसमें आप देखेंगे कि उन्नीस नवंबर को, उन्नीस नवंबर को शौचालय दिवस मनाते हैं, और हमारे जीवन में शौचालय स्वच्छता के महत्व के बारे में बताने के लिए। और दो हज़ार एक में ये एनजीओ वर्ल्ड टॉयलेट ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना करने वाले सिंगापुर के जैक सिम ने एक निश्चित पहल के तहत वर्ल्ड टॉयलेट डे की मनाने की शुरुआत की थी। तो इसमें आप लोग क्या लगाओगे? ए ऑप्शन, उन्नीस नवंबर। क्या लगाओगे? उन्नीस नवंबर। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। प्रतिवर्ष विश्व टेलीविजन दिवस कब मनाया जाता है? वर्ल्ड टेलीविजन डे की बात हो रही है।
इक्कीस नवंबर, बाईस नवंबर, उन्नीस नवंबर, बाईस नवंबर को। तो ये भाई इक्कीस नवंबर को मनाया जाता है। कब? इक्कीस नवंबर को हर साल मनाया जाता है। और टेलीविज़न अपने आविष्कार के बाद मनोरंजन के मुख्य स्रोतों में से एक रहा है। और आविष्कार के बाद से ही टेलीविज़न हम लोगों के जीवन में मनोरंजन का एक साधन रहा है। टेलीविज़न के माध्यम से लोग सालों, कई सालों से शिक्षा, समाचार, राजनीति, मनोरंजन और गपशप का आनंद ले रहे हैं। और टीवी का आविष्कार 1924 में जॉन लोगी बेयर्ड द्वारा किया गया था। भारत में टीवी कब आया? पाँच सितंबर, पंद्रह सितंबर उन्नीस सौ उनसठ को, ठीक है। और पंद्रह सितंबर उन्नीस सौ उनसठ को टेलीविज़न लॉन्च किया गया, तो ये भी याद रखिएगा। और उन संयुक्त राष्ट्र द्वारा दिसंबर उन्नीस सौ छियानवे में इक्कीस नवंबर को विश्व टेलीविज़न दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की थी। साल उन्नीस सौ छियानवे में आयोजित की गई पहली टेली विश्व टेलीविज़न फोरम की याद में हर साल इक्कीस नवंबर को विश्व टेलीविज़न दिवस मनाया जाता है, ठीक है। और एक बात और आपको बता दूं, यहाँ वर्ल्ड यूएस यूएन की बात हुई है, संयुक्त राष्ट्र की, यूनाइटेड नेशंस की बात हुई है। और इसकी स्थापना की बात करें यूनाइटेड यूएन की, तो 24 अक्टूबर 1945 में हुई थी। और इसका हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क शहर में देखने को मिलेगा। एक सौ तिरानवे सदस्य देश हैं, दो पर्यवेक्षक देश हैं इसमें, ठीक है। तो ये भी याद रखिएगा, ये ऑप्शन ठीक है इसमें। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, प्रतिवर्ष विश्व बाल दिवस कब मनाया जाता है? बाल दिवस की बात हो रही है। अठारह नवंबर, बीस नवंबर, इक्कीस नवंबर और बाईस नवंबर। तो बता दूं चिल्ड्रन डे की बात हो रही है, विश्व बाल दिवस, तो ये मनाया जाता है आपका कब? बीस नवंबर को। बीस नवंबर को दुनिया भर में बाल दिवस मनाया जाता है। और आपको बता दूं कि संयुक्त राष्ट्र द्वारा उन्नीस सौ चौवन में बीस नवंबर को यूनिवर्सल चिल्ड्रन डे के तौर पर मनाने की शुरुआत हुई थी। और विश्व बाल दिवस को बाल के हितों, बच्चों के हितों के लिए अंतर्राष्ट्रीय समग्रता स्थापित करने, पूरे विश्व के बच्चों में जागरूकता बढ़ाने, बच्चों के हितों में सुधार के उद्देश्य से मनाया जाता है एक तरह से, ठीक है। अब देखिए कोई दिवस मनाया जा रहा था उसका उद्देश्य तो कुछ होगा ना, ठीक है। कौन एशियन टेबल टेनिस टूर्नामेंट में कांस्य पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला खिलाड़ी बनी है? अंकिता दास, मंटू घोष, नैना जायसवाल, मनिका बत्रा। तो आपको बता दूं कि अब तक विभिन्न खेलों में बेहतरीन प्रदर्शन करने वाली भारतीय महिला खिलाड़ियों में शुमार है मनिका बत्रा ने एक और कारनामा अंजाम देते हुए एशियन कप के टेनल टेबल टेनिस में कांस्य पदक जीता है, ठीक है। तो इसमें आप लोग लगाएंगे, क्या लगाओगे? डी ऑप्शन, टेबल टेनिस से जुड़ी हुई है, ये भी आप लोग याद रखिए, कई बार पूछ लेता है। जारी 2022 की नेटवर्क रीड रीडनेस इंडेक्स में भारत को कौन सा स्थान मिला है?
अठहत्तरवा, छप्पनवा, इकसठवा, अंठानवेवा। तो ये मिला है इकसठवा। क्या मिला है? इकसठवा मिला है। 2022 के नेटवर्क रेडीनेस इंडेक्स में भारत को ने यह इंडेक्स विश्व की एक सौ इकतीस अर्थव्यवस्थाओं के नेटवर्क आधारित रेडीनेस परिदृश्य को दर्शाता है। इकसठवें स्थान पर हैं हम लोग, ठीक है, याद रखिएगा इसके बारे में। ये क्वेश्चंस भी पूछ लेते हैं इस तरह के। नेटवर्क रेडी और नेटवर्क रेडीनेस इंडेक्स रिपोर्ट चार क्षेत्रों में उनके प्रदर्शन के आधार पर 131 अर्थव्यवस्थाओं के नेटवर्क रेडीनेस परिदृश्य का माप करती है, प्रौद्योगिकी, लोक शासन और प्रभाव, ठीक है। और शीर्ष दस में आप देखेंगे स्वीडन पहले, आप देखेंगे जगह में स्वीडन ऊपर है, सबसे टॉप पर है, ठीक है। और ये भी आप लोग याद रखिएगा। तो इसमें इकसठ लगा दो ना, क्या लगा दोगे? इकसठ लगा दोगे, यानी कि सी ऑप्शन लगा दोगे इसमें। क्या लगा दोगे? सी ऑप्शन इकसठ नंबर पर है। किस खेल से संबंधित पूर्व भारतीय खिलाड़ी बाबू मनी का उनसठ वर्ष की उम्र में इनकी डेथ हो गई है, मौत हो गई है? हॉकी, क्रिकेट, फुटबॉल या टेनिस, किससे जुड़े हुए थे? ये आप देखेंगे पूर्व भारतीय फुटबॉल खिलाड़ी रहे हैं। और आपको बता दूं कि उन्नीस सौ चौरासी में कोलकाता में नेहरू कप में अपना इंटरनेशनल डेब्यू किया था और इस प्रकार उन्होंने भारत के लिए पचपन इंटरनेशनल मैच खेले। इन्होंने दो बार एस ए एफ गेम्स में स्वर्ण पदक जीता। उन्होंने उन्नीस सौ पचासी सतासी में अपने पदक अपने नाम किए थे। तो सी ऑप्शन इसमें बिल्कुल ठीक रहेगा। किस भारतीय जीव विज्ञानी को वर्ष दो हज़ार बाईस का U N E P champion of the earth पुरस्कार मिला है? बताइए, इसमें क्या लगाओगे आप? पूर्णिमा देवी बर्मन, ममता देवी कौशिक, अहिल्या नाथ वर्मा, रेणुका सिंह, कौन होंगे इसमें? आपको मालूम है पूर्णिमा देवी बर्मन होंगे इसमें। इसमें आप लोग देखेंगे ए ऑप्शन बिल्कुल ठीक रहेगा। और आपको बता दूं कि डॉक्टर पूर्णिमा को यह इंटरप्रेन्योरियल विजन श्रेणी में यूएनईपी किस चैंपियन ऑफ द मिला है। और पूर्णिमा देवी भारत बर्मन भारत की एक वन्यजीव विज्ञानी है, असम राज्य से संबंध रखती है। चलिए एक बार आपको असम के बारे में बता देता हूँ। और यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम की बात करें तो आप देखेंगे पाँच जून उन्नीस सौ बहत्तर में इसकी स्थापना हुई थी। नैरोबी केन्या में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। ये कहाँ से संबंध रखती हैं? असम से संबंध रखती हैं। और असम की बात करें तो आप देखेंगे दिसपुर इसकी राजधानी हो गई असम की। क्या दिसपुर इसकी राजधानी हो गई? और इसकी सीमा पश्चिम बंगाल, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम, मणिपुर, नागालैंड और अरुणाचल प्रदेश से लगती है। दो देशों से, भूटान और बांग्लादेश से इसकी सीमा लगती है। जगदीश मुखी यहाँ के राज्यपाल हैं। वर्तमान में हेमंत बिस्वा शर्मा यहाँ के मुख्यमंत्री। विधानसभा में 126 सीटें हैं, राज्यसभा में सात सीटें हैं, लोकसभा में चौदह सीटें हैं। अठहत्तर हज़ार चार सौ अड़तीस वर्ग किलोमीटर में आपका असम फैला हुआ है। ठीक है, किस लेखक ने जीसीबी अवार्ड 2022 का खिताब जीता है? जीसीबी खालिद, ये आप देखिए नबी नबीद रहमत, खालिद जावेद, सुनील चौधरी, दिनेश वशिष्ठ। तो आपको बता दूं इसमें हाल ही में उर्दू के लेखक खालिद जावेद को उनकी पुस्तक द पैराडाइज ऑफ फूड के लिए साहित्य का पांचवा जीसीबी पुरस्कार मिला है। और उर्दू से इंग्लिश में अनुवाद वारन फारूकी द्वारा किया गया। यह अनुवाद की गई चौथी पुस्तक है जिसको यह अवार्ड मिला है, खालिद जावेद। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, अनवर इब्राहिम किस एशियाई देश के नए प्रधानमंत्री बने हैं? एशिया में आप देखेंगे इस देश को, थाईलैंड, सिंगापुर, मलेशिया, इंडोनेशिया। तो मलेशिया के बने हैं। कहाँ के? मलेशिया के बने हैं। और कुआलालंपुर इसकी राजधानी है मलेशिया की। और मलेशिया अगर आप देखना चाहें तो देखिए ये हमारा प्यारा एशिया है, इसमें आप लोग मलेशिया देख रहे हैं, ये भारत देख रहे हैं, अपना पड़ोसी है एक तरह से हमारा, आप कहिए, ठीक है, दूर है थोड़ा, पड़ोसी है लेकिन, तो इंडोनेशिया इसमें लगा देंगे आप लोग। ये पूर्व एशिया में आप लोगों को देखने को मिलता है। प्रतिवर्ष पूरे भारत में संविधान दिवस कब मनाया जाता है? यहाँ आप लोगों को तीन डेटें बताना है, देखिए संविधान के बारे में या आज़ादी के बारे में। 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को हमें आज़ादी मिली थी, तो 15 अगस्त को हम लोग संविधान दिवस क्या मनाते हैं? स्वतंत्रता दिवस मनाते हैं। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को कुछ प्रावधानों के साथ हमारा संविधान स्वीकार हो गया था, अंगीकृत हो गया था, तो उसमें छब्बीस नवंबर को हम लोग संविधान दिवस मनाते हैं। 26 जनवरी 1950 को पूरी तरह से संविधान लागू हो चुका था, गणतंत्र के रूप में हम लोग आ चुके थे, तो 26 जनवरी को हम लोग गणतंत्र दिवस के रूप में मनाते हैं। ये आप लोग जरूर याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, प्रतिवर्ष भारत भर में राष्ट्रीय दुग्ध दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? और 26 नवंबर, 25 नवंबर, 22 नवंबर, 29 नवंबर को। तो ये आप लोगों को बता दूं कि ये आपका 26 नवंबर को मनाया जाता है। और डॉक्टर वर्गीज कुरियन का नाम सुने, जिन्हें भारत में श्वेत क्रांति का जनक कहा जाता है। छब्बीस जनवरी को उनका जन्म हुआ था, इसलिए मनाते हैं। और यह दिन भारतीय डेयरी एसोसिएशन ने साल 2014 में पहली बार मनाया था। वही विश्व दुग्ध दिवस संयुक्त राष्ट्र द्वारा एक जून को मनाया जाता है। विश्व दूध दिवस आप देखेंगे एक जून को मनाया जाता है और भारत में राष्ट्रीय दूध दिवस का मनाया जाता है छब्बीस नवंबर को। दोनों में फर्क आप लोग याद रखिएगा, क्योंकि क्वेश्चन इनसे भी पूछ लेता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, किस देश की टीम ने टीम ने टेनिस टेनिस टीम ने डेविस कप 2022 का खिताब जीता है? ऑस्ट्रेलिया, क्रोएशिया और कनाडा, स्पेन। कौन होगा इसमें? तो आप देखेंगे कि हाल ही में कनाडा ने पहली बार डेविस, डेविस कप टेनिस खिताब जीता है और कनाडा ने 109 साल पहले पहली बार डेविस कप में हिस्सा लिया था। फाइनल में 28 बार की चैंपियन ऑस्ट्रेलिया को हराया है। ठीक है, तो इसमें आप देखेंगे डी ऑप्शन होगा कनाडा। कौन भारतीय ओलंपिक संघ की पहली महिला अध्यक्ष बनी है? इसमें आप देखेंगे कि दीपा कर्माकर, मेरी, मैरी कॉम, पीटी उषा, कर्णम मल्लेश्वरी। तो उड़न परी के नाम से आप लोग जानते हैं ना, पीटी उषा की बात हो रही है। इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन की बात हो रही है, 1927 में इसकी स्थापना हुई थी, नई दिल्ली में हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। पीटी उषा की बात हो रही है, ठीक है। और पीटी उषा की बात करें तो आप सो सभी लोग इन्हें किससे नाम से जानते हैं? राज्यसभा सदस्य भी अभी मनोनीत किया गया था राष्ट्रपति के द्वारा इन्हें, ठीक है। भारतीय ट्रैक एंड फील्ड एथलीट हैं। इनका जन्म अगर आप देखें तो 27 जून 1964 में हुआ था इनका जन्म। गोल्डन गर्ल के नाम से जानते हैं, पयोली एक्सप्रेस के नाम से जानते हैं। इनका पूरा नाम मालूम है आपको? पिलावुल्ला कांडी थिक्के परम्बिल ऊषा। बड़ा अजीब नाम है, आप देखिए, ठीक है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। इन्हें कई पुरस्कार भी दिए मिल चुके हैं और कई बार आप देखिए इन्होंने गोल्ड मेडल जीते हुए हैं। तो आप सभी जानते हैं कि अंबार लगा दिया इन्होंने। पद्मश्री मिला हुआ है, आईआईटी कानपुर द्वारा मा-, मानद डॉक्टरेट की उपाधि मिल चुकी है, कालीकट विश्वविद्यालय द्वारा मानद डॉक्टरेट मिल चुका है। तो इस तरह से आप देखेंगे नवंबर महीने का करंट अफेयर्स की जो घटनाएं रही हैं उनसे आपकी परीक्षाओं के लिए जो महत्वपूर्ण क्वेश्चंस हो सकते हैं उन्हें हम लोगों ने एक एक करके देख लिया है। आप लोग पढ़ते रहिए, एंजॉय करते रहिए और अगले दिसंबर में हम लोग फिर मिलेंगे। दिसंबर महीने में जो भी घटनाएं घटेंगी उनके भी हम लोग क्वेश्चंस देखेंगे, उन्होंने हम लोग जानेंगे उनके बारे में, ठीक है। कोई सवाल हो, आपका सुझाव हो तो नीचे आप लोग ज़रूर बताइए और क्या अच्छा किया जा सकता है इन क्लासों में, तो सुझाव आपके ज़रूर बताया करिए, मायने रखते हैं सुझाव, ठीक है।